नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। उत्तर प्रदेश का लखीमपुर खीरी अभी तक भारतीय राजनीति की धुरी बना हुआ है। इसी के इर्द गिर्द बहुत सी चीजें घूम रही हैं, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट भी। देश की सर्वोच्च अदालत को सुओ मोटो संज्ञान लेना पड़ा। उसने जब देखा कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार तीन तारीख को जो घटना हुई है, जिस तरह से आठ भारतीय नागरिकों को मार डाला गया, जिसमें से चार किसान और एक पत्रकार, जिनके बारे में बहुत स्पष्ट खबरें सामने हैं कि उनको किस तरह से भाजपा के केंद्रीय राज्य मंत्री के बेटे ने अपनी गाड़ी से कुचल दिया, उनकी मौतें हो गई, बहुत बड़े पैमाने पे लोग घायल हैं, लोग खुलकर टेस्टिमनीज दे रहे हैं, वीडियो पर बोल रहे हैं कि मारने वाले कौन थे, गाड़ी किसकी थी। इन तमाम चीज़ों के बावजूद जब उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की, किसी की गिरफ्तारी, जब तक हम आपसे बात कर रहे हैं किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई, उस समय देश की सर्वोच्च अदालत को हस्तक्षेप करना पड़ा। आज दिल्ली में सुनवाई हुई और उन्होंने तलब किया योगी सरकार को और कहा कि वह बताए अदालत को एक दिन के भीतर कि एफआईआर में क्या-क्या चीजें हैं, एफआईआर जिनके खिलाफ है उनके खिलाफ क्या-क्या कार्रवाई हुई। यानी क्या सुप्रीम कोर्ट करता है, क्या नहीं करता है। एक बात बहुत साफ हुई है कि पूरी की पूरी जो लोकतंत्र की प्रणाली है, जो ढांचा है, वह चरमरा गया है बहुत बुरी तरह से उत्तर प्रदेश के योगी राज में। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। बहुत बड़े पैमाने पे हमें दिखाई दे रहा है कि लोग यह समझाने बताने की कोशिश कर रहे हैं और ख़ास तौर से कॉरपोरेट मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा यह बताने की कोशिश कर रहा है कि लखीमपुर खीरी पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। और यह सारा का सारा खेल वह खेल रहे हैं कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी और राहुल गांधी की लखीमपुर विजिट को लेकर, जिस तरह से वो लोग वहां गए। उनका कहना है कि यह सब कुछ राजनीति है। मेरा उनसे बस एक सवाल है कि अगर यह राजनीति है तो इसमें बुरा क्या है? देश के आठ भारतीय नागरिक मारे गए, जिनमें पांच के बारे में खुलकर सामने आ रहा है कि मारने वाले कौन लोग थे। बाकी की भी जांच होनी चाहिए। बड़ी संख्या में लोग घायल हैं। वहां के जो सबसे बड़े किसान नेता हैं उनका इलाज दिल्ली गुड़गांव में मेदांता में चल रहा है।
यह सब कुछ सरेआम हुआ, लोग गवाही दे रहे हैं, सामने आ रहे हैं। अगर देश का नेता, चाहे वो पक्ष का हो चाहे विपक्ष का हो, इस पर राजनीति नहीं करेगा तो किस पे राजनीति करेगा? अंबानी अडानी पे राजनीति करेगा? क्या मुद्दे होने चाहिए राजनीति के? क्या देश का अन्नदाता भारत की राजनीति का केंद्र नहीं रहा? भारत ने जय जवान जय किसान का नारा लंबे समय तक गूंजता रहा है, मैदान से लेकर सत्ता के गलियारों तक। आज किसान को ही राजनीति से दूर रखने या उस पर राजनीति ना करने की गवाही जो लोग दे रहे हैं, जिस तरह के बयान दे रहे हैं, वे निश्चित तौर पर देश के अन्नदाता के खिलाफ खड़े हुए हैं। भारतीय किसानों के साथ जो हुआ उसके छींटे देश में भाजपा की जो कार्यकारिणी की बैठक हुई उस पर दिखाई दिए। कार्यकारिणी की बैठक में राष्ट्रीय कार्यकारिणी का जो चयन हुआ, 80 लोगों का जो चयन हुआ, उसमें से दो लोग बाहर हुए, वरुण गांधी और चौधरी बीरेंद्र सिंह। वरुण गांधी लंबे समय से कम से कम किसानों का जब से ये आंदोलन चला है और ख़ास तौर से तीन तारीख को, तीन अक्टूबर को जिस तरह से उनकी हत्याएं हुई हैं, उसके बाद से बहुत उद्वेलित हैं और लगातार ट्वीट कर रहे हैं किसानों के पक्ष में। शायद इसका खामियाजा उन्हें राष्ट्रीय कार्यकारिणी से बाहर का रास्ता के रूप में दिखाई दिया। इसी तरह से चौधरी बीरेंद्र सिंह के बारे में भी खबरें हैं कि वह तीन कृषि कानूनों के खिलाफ थे और लगातार मुहिम चला रहे थे भाजपा के भीतर कि इस पर हस्तक्षेप करना चाहिए। यानी भाजपा का नारा है कि जो किसान के साथ है वह भाजपा का नहीं है। दोस्तों, जो लखीमपुर खीरी में हुआ वह सिर्फ वही होगा ऐसा नहीं कहा जा सकता। कम से कम जिस तरह की खबरें हरियाणा से हमारे सामने आ रही हैं, हरियाणा के कुरुक्षेत्र में भाजपा के जो सांसद हैं नायाब सैनी, उनके काफिले ने भी अंबाला में किसानों के ऊपर चढ़ाई की, किसान घायल हुए। यह सब खबरें जिस तरह से सामने आ रही हैं, किसानों का आक्रोश बढ़ रहा है। सीधे-सीधे किसानों के ऊपर गाड़ी चलाना और गाड़ी चलाने के बाद जब हत्या हो जाती है लखीमपुर खीरी का, पूरा का पूरा प्रकरण दिखाता है कि वह सब वीडियो में कैद है। ऐसी कोई बात नहीं है जिसका प्रमाण नहीं है। गाड़ी का आना, किसान लौट रहे हैं, पीछे से गाड़ी आती है, ठोकर मारती है, लोग कुचले जाते हैं। अभी हम आपको आगे दिखाएंगे उस वीडियो के बारे में भी, उस पत्रकार के बारे में भी जो गवाही देता है सामने सामने। लेकिन दुख की बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज़ादी की अमृत महोत्सव मनाने के लिए लखनऊ तक तो पहुंचते हैं, लेकिन उन्हें सुनाई नहीं देती किसानों की चीत्कार, किसान परिवारों का रुदन उन्हें सुनाई नहीं देता। वह सब कुछ ऐसे बात करते हैं, जलसा ऐसे मनता है जैसे साधारण दिन हो। और यह मोदी सरकार की खासियत है, योगी सरकार की खासियत है कि वह कितना कुछ हो रहा हो, दुख हो, दर्द हो, उसकी पूरी की पूरी अनदेखी करती है और इवेंट मैनेजमेंट के तौर पर तमाम कार्यक्रमों को करती है।
किसानों के साथ साथ पत्रकार भी शहीद हुए और मैं सलाम करना चाहती हूँ रमन कश्यप के परिवार को, जो साहस रमन के परिवार ने दिखाया है, जिस तरह से वह गोदी मीडिया से भिड़ा है, जिस तरह से वह सरकारी झूठ को बेनकाब कर रहा है, वह हम सबके लिए बहुत मिसाल है। एक तरफ भाजपा और उसका पूरा प्रोपेगेंडा रमन कश्यप की मौत को यह बताने में लगा हुआ था कि उसे उन्हें किसानों ने पीट पीट कर मार डाला, लेकिन आप देखिए यह वीडियो जो आपको अभी दिखाई देगा, इसमें खुलकर उनके परिजन बता रहे हैं कि किस तरह से कार ने उनको रौंदा, कार की वजह से उनकी मौत हुई और वे बताते हैं कि किस तरह से मीडिया उनसे बुलवाना चाहता था कि किसानों ने उनके परिजन को मारा। बच्चा बहुत छोटा है। रमन कश्यप का परिवार जिस कंडीशन में रह रहा है उसमें यह साहस दिखाना कि वह प्रशासन से सीधे-सीधे भिड़े और अपने परिजन की मौत के लिए इंसाफ मांगे, निश्चित तौर पर काबिले तारीफ है।
ऐसा भी है, कल से बहुत मीडिया वाले आए हैं, ठीक है, तो कुछ मीडिया वाले उसमें ऐसा है कि वो अपने वर्ड हमारे मुंह से बुलवाने के लिए, जैसे किसानों ने डंडों से मारा है, ये है वो है, तो हमने कहा नहीं ऐसा कुछ नहीं है। इसमें भी राजनीति कर रहे हैं, मीडिया भी राजनीति कर रही है। कुछ कुछ पत्रकार ऐसे आए जो बोल रहे हैं कि जानबूझ के इनको विधायक की गाड़ी से मारा गया है, या तो गाड़ी तो थी, थार थी, विधायक पुत्र उसमें चला करते थे, लेकिन ऐसा है कि इसमें राजनीति हो रही है। अभी एक आए चैनल वाले तो वो बोल रहे हैं कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया है कि लाठी डंडों से मारा गया है, जबकि भाई साहब अभी रिपोर्ट आई ही नहीं है। मैंने थोड़ी सी उनसे तीखी सी बहस हो गई, तो उन्होंने मुझसे ये भी कहा, हम इस हाल में, उन्होंने मुझसे ये कहा कि अगर आप मृतक के भाई ना होते तो हम इतनी तहजीब से आपसे बात ना करते, हम लड़ाई करने में बहुत आगे रहते हैं।
अच्छा, किस चैनल से थे वो?
वो आज तक से थे।
अच्छा, क्या ऐसी बात क्या हुई थी कि आपसे ऐसी झड़प हो गई?
जी। बात क्या, जब रिपोर्ट अभी पीएम रिपोर्ट आई नहीं है और वो पहले से ही अपनी मनगढ़ंत कि उनको लाठी डंडों से पीटा गया है, जबकि मैं मोर्चरी में था, मैंने अपने भैया के सारे कपड़े उतार के देखे तो उनके पर लाठी डंडों के कोई निशान नहीं थे, बस जो सर में चोट लगी थी गाड़ी की, यहाँ तक कि रोड का जो तारकोल था वो भी उनके हाथ में लगा था। ठीक है, तो मैं कैसे मान लूँ कि लाठी डंडों से हुआ है। अब रिपोर्ट अगर गलत बन जा रही या बनवाई जा रही रिपोर्ट, तो उसको मैं तो बिल्कुल नहीं मानूंगा। मैंने अपनी आंखों से देखा।
तो फिर आपने जब पूछा तो उन्होंने क्या दिखाया, इसका आधार क्या दिखाया कि वो ऐसे कह रहे थे?
उनका एक व्हाट्सएप ग्रुप था, उनका कोई न्यूज़ का ग्रुप था, उस पर उन्होंने ही वो खबर डाल रखी थी, ठीक है, कि मतलब ऐसा ऐसा हुआ है। तुमने कहा ये तो आपका ग्रुप हो गया ना, अब आप ऐसा कोई साक्ष्य दीजिए जिसमें हमारे डॉक्टरों ने या, या जिस पैनल ने पोस्टमार्टम किया है वहाँ से, या कोई सरकारी मतलब ऐसा कुछ बताइए कि आपको लगे कि हाँ ये लाठी डंडों से मारा गया है। ऐसा तो उनके पास कोई सबूत नहीं था। मैंने उनसे विनम्रतापूर्वक हाथ हाथ भी जोड़े कि आप मेरे घर पे आए, ऐसी पोजीशन में हम लोग, आप पानी पीजिए और भैया चले जाइए। लेकिन वो मेरा हाथ पकड़ के मेरे पीछे पीछे घूमते रहे।
और मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे थे। यही कह रहे थे कि मैं लड़ाई करने में बहुत आगे हूँ, भाई ना होते आप मृतक के तो हम इतनी तहजीब से थोड़ी ना बात करते।
इसी प्रकरण में पत्रकार सुरजीत सिंह का यह वीडियो हम सबको ज़रूर देखना चाहिए। यह खुद उस घटना पर मौजूद थे और जो वीडियो आपको हम दिखाएँगे अभी, इनका वीडियो देखना, समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इससे पूरा घटनाक्रम समझ आता है। सुरजीत हम सबको बताते हैं कि किस तरह से इनकी गाड़ी किनारे खड़ी हुई थी, यह रिपोर्टिंग कर रहे थे बाकी पत्रकारों के साथ। जिस समय केंद्रीय गृह मंत्री के बेटे का पूरा का पूरा काफिला आता है, किसानों को रौंदता है, वह खुद घायल होते हैं, चोटिल होते हैं और उसके बाद उठते हैं और बाकी लोगों को अपनी गाड़ी में लेकर इलाज के लिए ले जाते हैं। इससे बड़ी गवाही और योगी सरकार को क्या चाहिए? इससे बड़ी गवाही देश के गृह मंत्री को और क्या चाहिए? जो बुलाते तो हैं केंद्रीय गृह राज्य मंत्री को, लेकिन बताते हैं कि कोई बड़ी बात नहीं है, आप शांत रहिए, कुछ बड़ा नहीं हुआ है। जिस तरह से पूरी की पूरी केंद्र सरकार से लेकर राज्य सरकार ने बेशर्मी ओढ़ रखी है और इन तमाम मौतों पर अमृत महोत्सव का जश्न मना रही है, यह सब बेहद शर्मनाक है। इसी बीच एक और घटनाक्रम हुआ जिस पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। देश की राजधानी दिल्ली को जलाया गया था 2020 में। इसकी सुनवाई चल रही है। इसकी सुनवाई में बहुत अहम फैसले, बहुत अहम बयान, बहुत अहम इंटरवेंशंस दिए एडिशनल सेशन जज विनोद यादव ने। अचानक जब वह लगातार पूछ रहे थे, उन्होंने दिल्ली पुलिस को कटघरे में लिया। वह लगातार कर रहे हैं, हम आपको अपनी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं कि एक के बाद एक किस तरह से विनोद यादव हस्तक्षेप कर रहे थे। दिल्ली पुलिस की जो पूरी की पूरी तफ्तीश थी, जो पूरी की पूरी तफ्तीश है, उस पर सवालिया निशान उठा रहे थे। सिर्फ वही नहीं, उन्होंने पच्चीस हजार तक का जुर्माना लगाया और उन्होंने कहा कि इस तरह से जांच पड़ताल नहीं हो सकती, यह बहुत ही गड़बड़ घोटाला है यहाँ पर। जब उन्होंने बयान पर संदेह जाहिर किया, उसके बाद सारी की सारी चीज़ें पलटती हैं, रातों रात उनका तबादला कर दिया जाता है। इससे पहले भी हमने देखा था कि दिल्ली जलाने वाले मामले में दिल्ली हाई कोर्ट के जज को किस तरह से रातों रात हटा दिया गया था, उनका तबादला कर दिया गया था। इस पर निगाह सतर्कता के साथ बनाए रखना ज़रूरी है। मोदी सरकार को बेशक देश का अन्नदाता, उसका दुख, उसका संघर्ष नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन सबसे बड़े सुख की बात यह है कि देश के कोने-कोने में लोग, आम भारतीय नागरिक खुद को उससे जोड़ रहे हैं। इसकी एक मिसाल दुर्गा पूजा के एक पंडाल में दिखाई दी। वहाँ की जो पूरी की पूरी कलाकृति बनी है वह देश के अन्नदाता के नाम पर है। देश के अन्नदाता के पैर पर यह पूरा का पूरा एक पंडाल बनाया गया है, जिसमें देश का अन्नदाता किस तरह से देश की संप्रभुता को बचाने के लिए काम कर रहा है, उसके पक्ष में लोगों को खड़ा होना चाहिए, यह सब कुछ उकेरने की कोशिश की गई है। यह निश्चित तौर पर हमारे आपके और देश के अन्नदाताओं के लिए एक सुकून की खबर है। उम्मीद है कि देश का अन्नदाता, उससे जुड़ा हुआ संघर्ष सिर्फ लखीमपुर खीरी या सिर्फ दिल्ली की सरहद पर ही नहीं, हर जगह दिखाई दे, गूंजे, हमारे सुख दुख, हमारे उत्सवों में शामिल हो। शुक्रिया।